Which of the following is not a physical changes, मतलब कि इनमें से कौन सा ऑप्शन केमिकल चेंजेज में है। तो आप देखो यहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन कहा है boiling of water to give water vapour. तो जब वाटर को आप बॉयल करते हो तो वाटर वेपर में वो चेंज हो जाता है। यहाँ पे भी वाटर का ही फॉर्म है, यहाँ पे भी वाटर का फॉर्म है, यहाँ कोई न्यू सब्सटेंसेज नहीं बना है, मतलब ये कि यहाँ फिजिकल चेंजेज ही होगा। तो ये वन नंबर ऑप्शन भी नहीं होगा क्योंकि ये फिजिकल चेंजेज में है। ये पूछा है कौन फिजिकल चेंजेस नहीं है, मतलब हमें ढूंढना है केमिकल चेंजेज वाले का ऑप्शन। और सेकेंड ऑप्शन देखो, melting of ice is to give water. तो यहाँ पे आइस भी है वाटर का फॉर्म, वाटर तो अपने आप में वाटर का फॉर्म है ही, तो यहाँ पे भी कोई न्यू सब्सटेंसेज नहीं बना है, मतलब ये भी फिजिकल चेंजेज में आएगा। C number, dissolution of salt in water, मतलब नमक को जब आप डिजॉल्व करते हो वाटर में तो ये प्रोसेस डिसोल्यूशन कहलाता है। तो एक्चुअली में ये जो सॉल्ट आप मिलाते हो वाटर में तो वो एक्चुअली में फिर से वापस सॉल्ट को आप ला सकते हो, इसीलिए यानी यहाँ पे आप कह सकते हो कि यहाँ पे रिवर्सिबल प्रोसेस है, इसलिए ये फिजिकल चेंजेज में ही आएगा। अब देखो यहाँ पे combustion of liquefied petroleum gas, यहाँ पे एलपीजी का जब हम कंबसन कराते हैं, मतलब क्या कि उसको जब जलाते हैं तो एलपीजी जलने के बाद सीओ टू, वाटर का वेपर और उससे हीट प्रोड्यूस होता है। That means LPG के लिए सी ओ टू न्यू चीज़ें हैं, एलपीजी के लिए वाटर न्यू चीज़ें हैं, तो यहाँ पे न्यू सब्सटेंसेज बन रहा है, मतलब ये केमिकल प्रोसेस है, मतलब ये केमिकल चेंजेज होगा। यानी यहाँ पे डी आंसर होगा जो कि फिजिकल चेंजेज में नहीं आएगा, केमिकल चेंजेज में आएगा। सेकंड क्वेश्चन देखो, सेकंड क्वेश्चन देखा है the following reaction is an example of. यहाँ जो रिएक्शन दिया हुआ है वो किसका एग्जाम्पल है, किस टाइप का रिएक्शन का एग्जाम्पल है। तो देखो यहाँ पे सबसे पहले ऑक्सीजन यहाँ पे हाइड्रोजन को डिस्प्लेस किया है और नाइट्रोजन के पास ऑक्सीजन आ गया है हाइड्रोजन को हटा करके, तो यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो रहा है। दूसरा ध्यान से देखना आप यहाँ पे, यहाँ पे एन एच थ्री में जो नाइट्रोजन है यहाँ पे ऑक्सीजन को गेन कर लिया है, मतलब एन एच थ्री ने ऑक्सीडेशन कर लिया है। अब यहाँ पे देखो ऑक्सीजन यहाँ पे देखो क्या किया है कि हाइड्रोजन गेन कर लिया है, तो यह रिडक्शन हुआ है। तो that means आपको पता है जब ऑक्सीजन का गेन होता है तो ऑक्सीडेशन, जब हाइड्रोजन का गेन होता है तो रिडक्शन। तो यहाँ पे रिडक्शन ऑक्सीडेशन दोनों हो रहा है, मतलब ये कि ये रिडॉक्स रिएक्शन का एग्जाम्पल होगा। तो इस तरीके से यहाँ पे जो आंसर होगा वन होगा और थर्ड होगा, जो कि सी नंबर ऑप्शन में वन और थर्ड दिया हुआ है। अब क्वेश्चन नंबर थ्री पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री देखो कहाँ है यहाँ पे, which of the following statements about the given reaction are correct. यहाँ जो गिवन रिएक्शन आपको दिया हुआ है इस ऑप्शन के बारे में, यहाँ पे इस equation के बारे में कौन सा ऑप्शन सही है। तो देखो यहाँ पे कहा है iron metal is a getting oxidised. Yes, यहाँ पे आयरन मेटल ऑक्सीडाइज्ड हो गया, क्यों? क्योंकि आयरन यहाँ पे ऑक्सीजन के गेन कर लिया है, आयरन ऑक्साइड बना लिया, मतलब आयरन का ऑक्सीडेशन हो गया, आयरन ऑक्सीडाइज्ड हो गया। तो ऑप्शन वन सही है। देखो second, water is getting reduced. Yes, water getting reduced कैसे? क्योंकि यहाँ ने वाटर ने यहाँ पे देखो एच टू बन गया, यानी वाटर यहाँ पे एच टू बनने के चक्कर में ऑक्सीजन को लॉस कर दिया। अब यहाँ पे ये वाटर ने ऑक्सीजन लॉस किया, मतलब ये हुआ कि इसका रिडक्शन हुआ, मतलब ये हुआ कि वाटर रिड्यूस्ड हो गया। तो ऑप्शन सेकेंड सही है।
Third option water is acting as a reducing agent, no, अगर इसका रिडक्शन हुआ है तो कंफर्म ये रिड्यूसिंग एजेंट तो नहीं होगा। तो इस तरीके से आप दूसरे तरीके से समझो, इस आयरन को ऑक्सीडाइज्ड किसने किया, ये वाटर ही ना, तो यानी वाटर ने ही आयरन को ऑक्सीडेशन दिया तभी ये ऑक्सीडाइज हो गया, यानी वाटर ऑक्सीडेस ऑक्सीडे ऑक्सीडे ऑक्सीजन देने वाला है, यानी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है ये। तो इस तरीके से आप ये समझ सकते हो। दूसरे तरीके से भी अगर इसका रिडक्शन हुआ है तो ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा, सिंपल है। तो इसलिए वाटर यहाँ ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के तरह काम कर रहा है, ना कि रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम कर रहा है। तो थर्ड नंबर ऑप्शन गलत है। Fourth, water is acting as a oxidising agent, यह सभी मैंने बताया, water as a acting oxidising agent. तो यहाँ पे वन सेकेंड फोर्थ सही है, थर्ड यहाँ पे गलत है। तो ऑप्शन हमें करेक्ट ही चुनना था। तो यहाँ पे देखो वन सेकेंड और फोर्थ जो है किसमें ऑप्शन आपको है, वन जो है वन टू और फोर किसमें है, तो सी नंबर ऑप्शन में है। तो देखो सी नंबर इसका आंसर हो जाएगा। Four number question, which of the following are exothermic process. यहाँ पे कौन सा ऑप्शन में है जो कि एक्सोथर्मिक प्रोसेस में आएगा। एक्सोथर्मिक मतलब क्या होता है, एक्सो मतलब होता है निकलना, मतलब बाहर निकलना, और थर्मिक मतलब होता है हीट। तो वो चीज़ें हैं आपको, मतलब हीट बाहर निकलता होगा जिस रिएक्शन में, जिस प्रोसेस में, एक्सोथर्मिक प्रोसेस कहलाएगा। अब देखो फर्स्ट ऑप्शन में reaction of water with quick lime, yes quick lime का फॉर्मूला होता है सी ए ओ। जब आप उसमें वाटर ऐड करते हो तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बन जाता है, लेकिन साथ में वहाँ पे हीट भी रिलीज होता है, तो इसलिए कहेंगे एक्सोथर्मिक प्रोसेस में ये आएगा। देखो second option dilution of acid, dilution of acid में भी होगा एक्सोथर्मिक, क्योंकि जब आप एसिड में, कोई एसिड में जब आप जो क्या करते हो कि उसको डाइल्यूटेड करते हो तो that means वहाँ पे भी हीट रिलीज होता है। तो ये भी कह सकते हो कि डाइल्यूशन ऑफ एसिड जो है वो एक्चुअली में एक्सोथर्मिक प्रोसेस में ही आएगा। थर्ड ऑप्शन देखो यहाँ पे और फोर्थ जो है वो एक्सोथर्मिक नहीं आएगा, ये इंडोथर्मिक में आएगा, क्योंकि इवेपोरेट होने के लिए वाटर एनर्जी यानी हीट को एब्जॉर्ब ही करेगा। और तो और कैम्फर जो है गैस बनने के लिए उसको हीट आपको कहीं ना कहीं हीट एब्जॉर्ब ही करेगा, तो ये दोनों इंडो में आएगा। लेकिन वन सेकेंड जो आएगा एक्सो में आएगा, तो यहाँ पे वन और सेकेंड ए नंबर ऑप्शन में है, ए नंबर आंसर होगा। अब देखो next question five number question, five number question कहा है थ्री बीकर्स है, आपको मैं समझाता हूँ बढ़िया से। तीन बीकर है ए बी और सी। तीन बीकर में पहले से रखा हुआ है पच्चीस मिलीलीटर, इसमें क्या रखा हुआ है तो पच्चीस मिलीलीटर वाटर रखा हुआ है, सभी तीनों में वाटर रखा हुआ है इसमें। अब देखो कहा है आगे small amount of N A H, इसमें आपने एन ए ओ एच मिला रहे हो, उसके बाद इसमें C U S O four मिला रहे हो, इसमें एन ए सी एल मतलब नमक मिला रहे हो। तो बोला है कि ए बी बीकर में, ए बी जो बीकर है इसका टेम्परेचर राइज हो गया है, इसका भी और इसका भी टेम्परेचर राइज हो गया, लेकिन सी वाले का सोल्यूशन का टेम्परेचर डिक्रीज हो गया है। तो इसके लिए आपका कौन सा ऑप्शन सही है? तो सिंपल है, इसका टेम्परेचर जो है इंक्रीज हुआ है, इसका टेम्परेचर जो है क्या हुआ है, डिक्रीज हुआ है। तो इस तरीके से आप क्या बोलोगे, यहाँ पे देखो कि इसका मतलब जो ए और बी बीकर का जो टेम्परेचर इंक्रीज हुआ है, मतलब यहाँ पे हीट रिलीज हुआ तभी तो इंक्रीज हो गया।
और जो सी बीकर था इसका टेम्परेचर नीचे हो गया, गिर गया, कम हो गया। इसका मतलब यहाँ पे जो है हीट, इसके केस में हीट एब्जॉर्ब किया गया, वहाँ के आसपास का हीट एब्जॉर्ब कर लिया, तभी तो यहाँ आसपास का हीट यहाँ पे जो है कम हो गया। तो कह सकते हो यहाँ पे हीट सी वाले केस में हीट हीट का एब्जॉर्बेशन हुआ है, ए बी में हीट एग्जो हुआ है यानी निकला है, तभी तो गर्मी बढ़ गया है। तो ए बी में एक्सोथर्मिक होगा, सी में इंडोथर्मिक होगा। तो देख लो वन नंबर ऑप्शन में ए बी में बोला है एक्सोथर्मिक और देखो सी में बोला है इंडोथर्मिक फोर्थ में, तो यहाँ पे वन और फोर्थ आंसर होगा जो कि सी नंबर ऑप्शन में है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, सिक्स नंबर क्वेश्चन। देखो कहा है a dilute ferrous sulphate solution was gradually added to the beaker containing acidified permanganate solution. यानी यहाँ पे देख सकते हो पोटेशियम परमैंगनेट यहाँ पे पहले से मान लो कोई, कोई मान लो कोई बर्तन में मान लो कि उसमें पहले से के एम एन ओ फोर का वहाँ पे रखा हुआ है, तो ये जिसका कलर जो है पर्पल कलर का होता है, ये पर्पल कलर का ओरिजिनली होता है। इसमें आप क्या कर रहे हो, ऐड कर रहे हो, तो इसमें आप ऐड कर रहे हो फेरस सल्फेट का क्रिस्टल। तो यहाँ पे देख सकते हो जब इसमें आप ऐड करते हो तो ये जो घुल जाता है, तो ऐड करने के बाद ना के एम एन ओ फोर का जो पर्पल कलर है वो फेड्स हो जाता है, मतलब ख़त्म हो जाता है, वो कलरलेस हो जाता है इस के एम एन ओ फोर का कलर। तो पूछा है आगे देखो, बोला है भी है कि this the light purple colour of the solution fades finally disappears, which of the following the correct example for the observation. तो इस ऑब्जर्वेशन में कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? तो देखो यहाँ पे क्या हुआ है, फेरस सल्फेट जो है, फेरस सल्फेट जो ऐड किया गया था के एम एन ओ फोर में, तो एक्चुअली में क्या हुआ कि के एम एन ओ फोर का पर्पल कलर यहाँ पे डिसअपियर हो गया, पर्पल कलर ख़त्म हो गया, डिसअपियर हो गया। तो ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि यहाँ पे जो है ये, ये इसमें ये जो है ना इसको ऑक्सीडाइज कर दिया। तो इसको ऑक्सीडाइज करने में क्या हुआ कि इसका जो, इसका जो है मतलब जो इसका जो, जो भी पर्पल कलर है इसको ऑक्सीडाइज करने में यूज हो गया, ऐसे समझ सकते हो। तो यहाँ पे K M N O four oxidising agent की तरह काम कर रहा है। और जब आपको, आपको भी पता है फेरस सल्फेट को किसने ऑक्सीडाइज करवाया, मतलब ये हुआ कि ऑक्सीजन किसने दिया, के एम एन ओ फोर ने इसको दिया। तो दैट मीन्स ये, ये खुद में क्या हुआ, एफ ई एस ओ फोर क्या हुआ, ऑक्सीडाइज्ड हो गया, क्योंकि इसका ऑक्सीडेशन हो रहा है। तो बोलेंगे हम कि के एम एन ओ फोर जो है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम कर रहा है, फेरस सल्फेट ऑक्सीडाइज हो गया। तो इसका वन नंबर ही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सॉरी यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन ये था। Thank you so much video देखने के लिए।